गाजा पट्टी में हमास और इस्राइल के बीच भीशन युद्ध जा रही है ऐसा युद्ध जिसने पूरी दुनिया की मानफ्ता की जड़े हिला के रख दी है लगतार एक दूसरे पर रॉकेट दागे जा रहे हैं बम बरसाए जा रहे हैं इस्राइल की सेना हमास के आतंकी ठीकानों को चुन-चुन कर तबाह करने में लगी है आस्मान से लेकर जमीन तक सभी जगहों से हमास पर हमले किये जा रहे हैं आईडियाफ ने कहा है कि साथ अक्टूबर को हमास द्वारा हमला शुरू करने के बाद से उसने गाजा पट्टी में हमास के लगभग दस हजार से जादा ठीकानों पर हमला किया है हजार से जादा लोगों की मौत हो चुकी है जमीनी और हवाई हमलों में हमास के कई ठिकाने तबाह करने के साथ ही इसराइल ने इस जंग को अब समुद्री ओर बढ़ा दिया है इसराइल के प्रधान मंत्री ने साफ कर दिया है कि साथ अक्टूबर का हमला दोबारा नहीं दोराने दिंगी इसराइल हमले में जबालिया में कई इमारते तबाह हो गई वही हमास के शशस्त्र साखा अल कमस ब्रिगेड ने कहा है कि जबालिया शरनार्थे शिवर पर इसराइली हमले में साथ बंधक नागरिक मारे गए हैं जिनमें तीन विदेशी पासपोर्ट धारक भी हैं इधर अ इसक्षू इसक्षाम के शिवर के जबाश संधिंटनार्च के जबाव ह्याव के साथ हौ। तब États-व अशस्ते हैं ने कर वहीं हमास के साथ चल रहे युद में इसराइल का समर्थन करने वाले भारत सहीत कई देशों के खिलाफ हैकिंग गतिविधियां बढ़ गई है फिलिस्तीन समर्थक साइबर करताओं ने हमास के खिलाफ युद्ध में इसराइल के सहयोगी माने जाने वाले देशों को निशाना बना लिया है एक रिपोर्ट के अनुसार अमेरिका, फ्रांस, भारत और हाल ही में इटली के हितों के खिलाफ हैकिंग प्रयास उलेखनिया व्रिधी देखी जा रही है